आज हम इस वीडियो में ब्यास कैसे निकाल ना है वो देखेंगे मान लिजिए आप किसी से पैसे ब्यास से पैसे लेते हो मान लिजिए आप एक 10,000 रुपे आप किसी से लेते हो तो आपको यहाँ पर calculator में 10,000 फिल कर देना है याँ टाइक कर देना है और आपको into कर देना है और यहां पर आपको आप कितने बैद से लिए हो या फिर आप दिये हो यानि कितने रुपए के बैद से यानि 3 रुपए, 4 रुपए, 5 रुपए, 2 रुपए, 1 रुपए, 1.5 रुपए आप कितने भी अमांट से जो है बैद से दिये हो तो आप मान लिजिए हम तीन रुपे बैद से लिए है तो हम यहाँ पर तीन फिल कर देंगे और और इसके बाद आपको और गुनाकार कर लेना है और कितने समय के लिए कितने दिनों के लिए मान लिजिए बारा महीने यहाँ बारा मैनी फील करना है और उसके बाद आपको जो है भागा कर लेना है इस सब का और यहां पर हंड्रेड यहां पर देखे ऐसा कर लेना है और यहां पर एकुल कर देना है यह रहेगा आपके पूरे साल का बैज